नौरात्र यानी नौराते इन नौरातों और दस दिनों के दोरान शक्ति स्वरूपा देवी के नौर रूपों की पूजा की जाती है। दस्वा दिन तशहरा के नाम से प्रसिद है। नौरात्र वर्ष में चार बार आता है। पौश नौरात्र, चैत्र नौरात्र, आशाध नौरात्र और अश्वनी नौरात्र नौरात्र प्रतिपदा से नौमी तक मनाया जाता है नौरात्र के नौरात्र के नौरातों में तीन देवियों महालक्षमी, महासरस्वती और दुर्गा के नव स्वरूपों की पूजा होती है जिने नव दुर्गा कहते हैं इन नव रातों और दस दिनों के दोरान शक्ति स्वरूपा देवी के नव रूपों की पूजा होती है दुर्गा का मतलब जीवन के दुख को हटाने वाली अर्थात दुर्गा दुर्गति नाशनी समस्त कष्टों से छुटकारा दिलाने वाली देवी मा दुर्गा सुरूपा नव दुरगा यानि मा दुरगा के नव रूप इन नव रूपों में नव औशदियां भी विराचती हैं। मा अंबे के ये नव रूप जो समस्त रोगों से बचा कर जगत का कल्यान करते हैं। नवदुर्गा की नव औशदी सोरूपों को सबसे पहले मारकंडी चिकत्सा पद्धधी के रूप में दर्शाया गया और चिकत्सा प्रणाली के इस रहसी को ब्रंभाजी के द्वारा उपदेश में दुर्गा कवच कहा गया। अकाल मृत्व से बचकर लंभी आयू जीता है तो आएए नव औशदियां जिन्हें नव दुरुगा के रूप में जाना गया हम उनकी बात करेंगे। एक रूप है ये आयूलवेद की प्रधान औशदि है जो साथ प्रकार की होती है इसमें हरीतिका यानि हरी भय को हरने वाली है पत्या जो हित करने वाली है काइस्थ जो शरीर को यानि काया को बनाए रखने वाली है और अम्रिता जो अम्रित के समान है हेमवती अर्थात हेम अगली कड़ी में कल हम बात करेंगे नौरात्र के दूसरे दिन की देवी ब्रह्मपचारणी के बारे में और बताएंगे आपको क्या हैं देवी ब्रह्मपचारणी के और शदिय गुण। देवी मा की गृपए आप पर सदयों बनी रहे। जै मादूर के।